नमस्कार, daily PCS GK में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, विश्व ड्राउनिंग प्रिवेंशन दिवस कब मनाया जाता है? आपके विकल्प थे 26 जुलाई, 25 जुलाई, 27 जुलाई या फिर 28 जुलाई। इसका सही उत्तर है विकल्प बी 25 जुलाई। प्रतिवर्ष 25 जुलाई को विश्व ड्राउनिंग प्रिवेंशन दिवस मनाया जाता है। 2023 के लिए इस दिवस की थीम है anyone can drown, no one should. इसका उद्देश्य पानी में डूबने के बारे में जागरूकता फैलाना और इसे रोकने के लिए विभिन्न उपाय तैयार करना। आपको बता दें कि 2023 में छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा ने डूबने की रोकथाम पर अपना पहला प्रस्ताव अपनाया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 2021 में एक प्रस्ताव द्वारा 25 जुलाई को इस दिवस के रूप में घोषित किया गया था। इसके बाद 25 जुलाई 2021 को पहला विश्व ड्राउनिंग प्रिवेंशन दिवस मनाया गया। यह परिवारों व समुदायों पर डूबने के दुखद और गहन प्रभाव को उजागर करने और इसे रोकने हेतु जीवन रक्षक समाधान पेश करने के अवसर के रूप में कार्य करता है। यह दिन सभी हितधारकों को इस समस्या से निपटने की जरूरी उपायों पर चर्चा हेतु आमंत्रित करता है ताकि ऐसी मौतों में कमी लाई जा सके। चलिए अब आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन यानी आईईसीसी केंद्र का उद्घाटन किस केंद्र शासित प्रदेश या राज्य में किया जाएगा? विकल्प है A Chandigarh, B Uttar Pradesh, C New Delhi या फिर डी राजस्थान। इसका सही उत्तर है विकल्प सी नई दिल्ली। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नई दिल्ली के प्रगति मैदान में अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र परिसर का उद्घाटन करेंगे। आईईसीसी कॉम्प्लेक्स को भारत के सबसे बड़े meeting, incentives, conferences and exhibition गंतव्य के रूप में विकसित किया गया है। इसमें एक कन्वेंशन सेंटर, प्रदर्शनी हॉल और एम्फी थिएटर सहित कई अत्याधुनिक सुविधाएं शामिल हैं। इस परिसर के भव्य बहुउद्देशीय हॉल और प्लेनरी हॉल की संयुक्त क्षमता 7000 लोगों की है। इसे शंख के आकार के रूप में विकसित किया गया है। इस कन्वेंशन सेंटर भवन का वास्तुशिल्प डिजाइन भारतीय परंपराओं से प्रेरित है। यह आधुनिक सुविधाओं और जीवन शैली को अपनाने के साथ-साथ अपने अतीत में भारत के आत्मविश्वास को और दृढ़ विश्वास को भी प्रदर्शित करता है। इस नए परिसर के विकास में भारत को वैश्विक व्यापार गंतव्य के रूप में बढ़ावा देने में मदद मिलेगी। अगला प्रश्न, मैंग्रोव संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? 26 जुलाई, 25 जुलाई, 27 जुलाई या फिर 28 जुलाई। इसका सही उत्तर है विकल्प ए 26 जुलाई। प्रतिवर्ष 26 जुलाई को मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस international day for the conservation of the mangrove ecosystem मनाया जाता है। इसका उद्देश्य मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के प्रति जागरूकता बढ़ाना व उनके स्थायी प्रबंधन और संरक्षण को बढ़ावा देना है।
संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी यूएनईएससीओ की आम सभा द्वारा 2015 में इस दिन को अपनाया गया था। मैंग्रोव के बारे में जानते हैं। मैंग्रोव शब्द दलदल में रहने वाले पेड़ों और झाड़ियों को संदर्भित करता है। ये एक छोटा पेड़ या झाड़ी है जो समुद्र तट के किनारे उगता है। मैंग्रोव केवल उष्णकटिबंधीय या उपोष्णकटिबंधीय अक्षांशों के भीतर आर्द्रता युक्त तटरेखाओं के साथ पाए जाते हैं, क्योंकि वे बेहद कम तापमान का सामना नहीं कर सकते। पारिस्थितिक रूप से मैंग्रोव मिट्टी को उपजाऊ बनाने एवं उसकी क्षमता को बनाए रखने में महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न, जैवोपचारण यानी Bioremediation तकनीक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह प्रकृति में घटित होने वाली जैव निम्नीकरण प्रक्रिया का ही संवर्धन कर प्रदूषण को स्वच्छ करने की तकनीक है। दो, कैडमियम और लेड जैसी भारी धातुओं से युक्त किसी भी संदूषक को सूक्ष्म जीवों के प्रयोग से जैवोपचारण द्वारा सहज पूरी तरह उपचारित किया जा सकता है। उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन असत्य हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। जैवोपचारण एक उपचार प्रक्रिया है जिसमें प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवों जैसे खमीर, कवक या बैक्टीरिया का उपयोग खतरनाक पदार्थों को कम विषाक्त या गैर विषैले पदार्थों में विखंडित करने, निम्नीकरण करने के लिए किया जाता है। अतः कथन एक सही है। सूक्ष्म जीवों का उपयोग करके सभी संदूषकों को जैवोपचारण द्वारा आसानी से उपचारित नहीं किया जा सकता। उदाहरण, कैडमियम और लेड जैसी भारी धातुओं से युक्त किसी भी संदूषक को सूक्ष्म जीवों के प्रयोग से जैवोपचारण द्वारा सहज ही और पूरी तरह उपचारित नहीं किया जा सकता। अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न, हेली सम्मेलन 2023 का शुभारंभ कहाँ किया गया? खजुराहो, ओरछा, भोपाल या फिर पटना? इसका सही उत्तर है विकल्प ए, खजुराहो। हाल ही में नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने खजुराहो में हेली समिट 2023 का आयोजन नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से मध्य प्रदेश सरकार, पवन हंस लिमिटेड और federation of Indian chambers of commerce and industry यानी फिक्की के सहयोग से किया गया है। हेली शिखर सम्मेलन 2023 का विषय अंतिम मील तक पहुंचना, हेलीकॉप्टर और छोटे विमानों के माध्यम से क्षेत्रीय कनेक्ट रहा है। आपको बता दें कि उड़ान 5.2 छोटे विमानों के माध्यम से अंतिम मील कनेक्टिविटी प्राप्त करने पर केंद्रित है। कार्यक्रम के दौरान श्री सिंधिया ने हेली सेवा मोबाइल एप्लीकेशन व हेली सेवा पोर्टल भी लॉन्च किया। हेली सेवा पोर्टल डिजिटल इंडिया के तहत नागरिक उड्डयन मंत्रालय की एक पहल है, जो हेलीकॉप्टर ऑपरेटर और जिला अधिकारियों के बीच एक पारिस्थितिकी तंत्र बनाने के लिए एक साझा मंच तैयार करता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से लाल मृदा का रंग लाल होने का क्या कारण है? ए, लोहे के ऑक्साइड के होने के कारण, बी, ह्यूमस की कमी, सी, फास्फोरस की अधिकता या फिर डी, जैव पदार्थों की अधिकता। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, लोहे के ऑक्साइड के होने के कारण। यह भारत की दूसरी प्रमुख मृदा है, जिसका विकास दक्कन के पठार के पूर्वी तथा दक्षिण भाग में कम वर्षा वाले उन क्षेत्रों में हुआ जहां रवेदार आग्नेय चट्टानें पाई जाती हैं, जिसमें ग्रेनाइट तथा नीस शामिल है। लोहे के ऑक्साइड मुख्यतः फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण ही इस मिट्टी का रंग लाल होता है। इस मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश एवं ह्यूमस की कमी होती है। ये स्वभाव से अम्लीय प्रकृति की होती है। अगला प्रश्न, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? ए, अटलांटिक और प्रशांत महासागर, बी, प्रशांत महासागर और भूमध्य महासागर, सी, हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर, या फिर डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प ए, अटलांटिक और प्रशांत महासागर। लंबे समय से सूखा जारी रहने के कारण पनामा नहर ने हाल ही में प्रतिदिन औसतन क्रॉसिंग को 32 जहाजों तक सीमित कर दिया है। पनामा नहर के बारे में जानते हैं। यह पनामा के इस्तमुस के पार अटलांटिक और प्रशांत महासागरों को जोड़ती है। यह दुनिया के दो सबसे रणनीतिक कृत्रिम जलमार्गों में से एक है। दूसरा सुएज नहर है। यह लगभग 80 किलोमीटर लंबी है। इस नहर का निर्माण संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा 1904 और 1914 के बीच किया गया था और इसे आधिकारिक तौर पर 15 अगस्त 1914 को खोला गया था। इसका स्वामित्व और प्रशासन पनामा गणराज्य के पास है, क्योंकि 1999 में नहर की निगरानी संयुक्त राज्य अमेरिका से पनामा में स्थानांतरित कर दी गई थी। पनामा नहर में तालों की एक श्रृंखला होती है जो महाद्वीपीय विभाजन के माध्यम से जहाजों के मार्ग को सुविधाजनक बनाने के लिए जल स्तर को बढ़ाती और घटाती है। अगला प्रश्न, कृष्ण राज सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? A Krishna, B Kaveri, C Godavari या फिर डी तुंगभद्रा। इसका सही उत्तर है विकल्प बी कावेरी। भारी बारिश के कारण हाल ही में कावेरी के पास कृष्णराज सागर में जल स्तर 124.8 फीट की क्षमता के मुकाबले 100 फीट के निशान को पार कर गया। कृष्णराज सागर बांध के बारे में जानते हैं। यह एक प्रकार का गुरुत्व बांध है। यह कर्नाटक के मांड्या जिले में कावेरी नदी और उसकी सहायक नदियों हेमावती और लक्ष्मण तीर्थ के संगम के नीचे स्थित है। बांध के पानी का उपयोग मैसूर और मांड्या में सिंचाई के लिए किया जाता है और यह मैसूर, मांड्या और बेंगलुरु शहर के लिए पीने के पानी का मुख्य स्रोत है। यह शिवाना समुद्र पन बिजली स्टेशन को बिजली की आपूर्ति भी सुनिश्चित करता है। इस बांध से छोड़ा गया पानी तमिलनाडु राज्य में बहता है और सलेम जिले के मेट्टूर बांध में संग्रहित किया जाता है। कावेरी नदी के बारे में मुख्य तथ्य इस प्रकार हैं। कावेरी दक्षिण भारत की एक पवित्र नदी है। इसे दक्षिण भारत की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। इसकी उत्पत्ति यह दक्षिण पश्चिम कर्नाटक राज्य में पश्चिमी घाट की ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है। यह कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों से होकर सात सौ पैंसठ किलोमीटर तक दक्षिणी पूर्व दिशा में बहती है और बड़े झरनों की श्रृंखला में पूर्वी घाट से नीचे उतरती है। अगला प्रश्न, अफ्रीकी संघ में कितने देश शामिल हैं? ए बावन, बी तिरपन, सी चौवन या फिर डी पचपन। इसका सही उत्तर है विकल्प डी पचपन। भारत के जी ट्वेंटी शेरपा ने हाल ही में कहा कि अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य बनाने के प्रस्ताव को जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। अफ्रीकी संघ के बारे में जानते हैं। अफ्रीकी संघ एक महाद्वीपीय निकाय है जिसमें 55 सदस्य देश शामिल हैं। इसे आधिकारिक तौर पर 2002 में लॉन्च किया गया था और इसने अपने पूर्ववर्ती ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनिटी यानी OAU की जगह ली थी, जिसकी स्थापना उन्नीस में हुई थी। इसका प्राथमिक उद्देश्य वैश्विक मंच पर महाद्वीप के हितों को आगे बढ़ाते हुए अफ्रीकी देशों के बीच एकता, सहयोग और विकास को बढ़ावा देना है। इसका उद्देश्य एक एकीकृत, समृद्ध और शांतिपूर्ण अफ्रीका प्राप्त करने की दृष्टि से अफ्रीकी देशों के बीच राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक एकीकरण को मजबूत करना है। इसका मुख्यालय अदीस अबाबा, इथियोपिया है। चलिए अब नोट कीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। सफदरजंग मकबरा कहाँ स्थित है? A Bhopal, B Lucknow, C New Delhi या फिर डी अजमेर। इसका सही उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते रहे सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार।